वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला free telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
Hello everyone, welcome you all to study for civil services. आज अपनी डेट जो है वो पाँच तारीख हो गई है। पाँच तारीख के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स को देख लेते हैं और ये हमारा पेड ग्रुप का चैनल है। जो भी हमें इंफॉर्मेशन चाहिए ग्रुप्स की जुड़ी हुई, इन ये पीडीएफ चाहिए या इस टाइप का कोई भी और इंफॉर्मेशन चाहिए तो उसके लिए आप लोगों को ये ग्रुप ज्वाइन करना होगा। और इनकेस अगर फ्री वीडियोस चाहते हैं, डेली अपडेट्स चाहते हैं तो ये है टेलीग्राम चैनल, इसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी ये हमारे पाँच इंपॉर्टेंट आधार रिकंसिडर्ड, आधार पे दो पूरा दोबारा से विचार चल रहा है वो, और समिब्दा मैरिज एक एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, ये पढ़ेंगे। भारत में महिलाओं को अबॉर्शन के क्या राइट्स हैं ये पढ़ेंगे, ये हमारे मेंस के लिए इंपॉर्टेंट है, ज्यादा जरूरी। इंडिया और फ्रांस के रिलेशन बहुत न्यूज में रहे हैं, और मॉस्किटो फिश, ये जो इंडिया फ्रांस के रिलेशन है ये प्रीलिम्स और GS paper two international relation IR के कॉन्सेप्ट में इंपॉर्टेंट है। और मॉस्किटो फिश तो है वो पूरा पूरा प्रीलिम्स के लिए पढ़ के जाइएगा। और समी-, समिंदा मैरिज जो होती है, सनपिड मैरिज जिसको हम कहते हैं, वो भी प्रीलिम्स के लिए पूरी तरह जरूरी है। तो सबसे पहला आर्टिकल है आधार पे पुनर्विचार। तो आधार जो कि आपको पता है बारह डिजिट का एक यूनिक नंबर होता है, ठीक है। अभी यूआईडी कार्ड में कुछ कुछ चेंजेस हुए हैं। असल में आधार कार्ड लॉन्च कब हुआ था? आधार लॉन्च हुआ था दो हज़ार उन्नीस, अ, दो हज़ार नौ में। कौन लॉन्च किया था? UIDAI, unique identification authority of India, भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण, ठीक है, जो कि भारत की हर एक सिटीजन के पास होना चाहिए। अगर आपको कोई भी गवर्नमेंट सर्विस चाहिए, कोई बेनिफिट्स चाहिए, कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए, तो उसमें आप सारी इंफॉर्मेशन ले सकते हो। मतलब आप आधार कार्ड प्रोड्यूस करके अपने सारा कुछ काम करवा सकते हो। अप्रैल 2022 के हिसाब से भारत में 133 करोड़ ऐसे लोग हैं जिनके पास आधार कार्ड है। दैट मीन्स 99.9% अडल्ट्स के पास आधार कार्ड है, ठीक है। आपका आइडेंटिटी प्रूफ बन चुका है आधार कार्ड। और गवर्नमेंट कोई भी सर्विस लेनी है, कुछ भी है, आपको हर जगह पे आधार कार्ड दिखाना पड़ता है। लेकिन अब आधार कार्ड से जुड़े हुए कुछ प्रॉब्लम्स भी आ रही हैं, जैसे कि प्रिवेसी और सिक्योरिटी कंसर्न्स, गोपनीयता और सुरक्षा संबंधी चिंताएँ, जिसमें सबसे पहला यह है कि आपकी इंफॉर्मेशन लीक हो जाती है। डेटा ब्रीचिंग के बहुत ज्यादा केसेस बढ़ गए हैं, ठीक है। और एक भी ये प्रॉब्लम होता है कि अगर आपका बायोमेट्रिक नहीं वैलिडेट होता तो आपको ऑथेंटिकेट ही नहीं माना जाता है, ठीक है। ऐसे कई वर्कर्स जो कि गर्म, आर्द्र, ह्यूमिड क्लाइमेट्स में भी काम करते हैं, उनका बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन जो होता है वो इम्प्लीमेंट कराने के लिए यूज किया जाता है। लेकिन जैसे अब कुछ हमारे जो मजदूर हैं एमजी नरेगा के तहत अपनी एम्प्लॉयमेंट को जनरेट कर रहे हैं। एमजी नरेगा आप सभी लोग जानते हैं, Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act 2005 में आया था। तो वहां पर भी आपको पूरा बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेट करना होता है, आपको अपना पूरा एक आपको कार्ड दिया जाता है, एम्प्लॉयमेंट कार्ड, उसके तहत पूरा आपको सारी चीजें मिलती हैं। तो उसमें भी बहुत बड़ी प्रॉब्लम आ रही है क्योंकि पैसा जो है वो मनरेगा के जितने भी अकाउंट होल्डर्स हैं उनके बैंक अकाउंट में डायरेक्ट ट्रांसफर किया जाता है, जिसे डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर भी कहते हैं। और सेंट्रलाइजेशन ऑफ डेटा में दिक्कत आ रही है क्योंकि डेटा ब्रीच बहुत ज्यादा हो रहा है, ठीक है, और वैलिडेशन की ना होने की वजह से सर्विस को डिनाई कर दिया जाता है। तो अब इसमें क्या ऐसे चेंजेस किए जाएं, उसमें क्या और सिक्योरिटी कंसर्न्स को ऐड किया जाए ताकि online fraud, private data leak होना, ये सब कुछ स्टॉप किया जाए, वो सब चीजें यहाँ पे की जा रही है। आप यहाँ पे रीड कर सकते हो वे फॉरवर्ड, मैंने पूरा एक्सप्लेन इसमें कर ही दिया है कि इस पूरे के लिए सिक्योरिटी और ऑथेंटिकेशन की यहाँ पे जरूरत होती है, करने की कोशिश कर रहे हैं। और बायोमेट्रिक का डिटेक्शन जो है वो भी यहाँ पे देखा जा रहा है। और आधार के जितने भी ट्रांजैक्शंस होते हैं उन पे मॉनिटर रखा जाएगा और अगर कोई भी सस्पिशियस एक्टिविटी, संदिग्ध गतिविधि देखने को मिलती है तो उस पर एक्शन भी लिया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग भी यहाँ पर यही कहती है कि आधार को बिल्कुल जो है वो यूज करो, हर उसको यूज करो, लेकिन उसको अनिवार्य ना बना दो, ठीक है। और मान लीजिए उस पर ऐसा ना कि वो ऑथेंटिकेशन फेल हो जाए, अनकंडीशनल आधार का यूज करना गलत है, ठीक है। मार्क्स्ड आधार का इस्तेमाल करना चाहिए। मार्क्स्ड आधार क्या चीज होती है, जो कि आपके मतलब मार्क्स्ड आधार क्या होता है जिसमें आपका आधार कार्ड पूरा डिस्प्ले नहीं होता, बारह डिजिट में से बाकी सब डिजिट्स पे ऐसे एक्स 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 लिखा हुआ होता है, मतलब इस तरीके से पूरा एक आपका होता है, उसके बाद चार डिजिट ही सिर्फ लास्ट की दिख रही होती है। इससे क्या होता है कि आपकी सिर्फ चार डिजिट ही यहाँ पर दिख रही होती है, बाकी आपका आधार कार्ड का नंबर नहीं पता चलता है, ठीक है। तो वो चीज है इसके अंदर, इसे कहते हैं मार्क्स्ड आधार। तो ये इसका यूज ज्यादा होना चाहिए। बहुत से लोगों को तो मार्क्स आधार के बारे में अभी इंफॉर्मेशन ही नहीं है, वो एक इंफॉर्मेशन लोगों तक भी पहुंचानी चाहिए, राइट। तो ये था छोटा सा आर्टिकल आधार के बारे में, छोटी बहुत बहुत इंफॉर्मेशन। मेन अभी हमारा आर्टिकल आता है जिसे कहते हैं सपिंड विवाह, ठीक है। हमारा आपको पता है कि भारत में जितनी भी मैरिजेस होती हैं हिंदू हिंदुइज्म की, वो एक एक्ट है हिंदू मैरिज एक्ट 1955, उसके तहत पूरा चल रहा है। अब यहाँ पर इस एक्ट में इस एक्ट में आज की कोई विवाद नहीं हुआ है, ये विवाद बहुत पहले के चलते आ रहे हैं और ये विवाद एक नहीं बहुत सारे हैं। तो यहाँ पर इसके तहत हिंदू मैरिज एक्ट के तहत भारत में सपिंड विवाह जो होता है, सपिंड मैरिज, उसको यहाँ पे प्रोहिबिट किया गया है। और अभी दिल्ली हाई कोर्ट में एक कोई केस आया था, उसके बाद से ये न्यूज में आ गया, ठीक है। अब ये है क्या, मैं बताती हूँ ये सपिंड विवाह होता क्या है और इसमें क्या चीज है। अभी हुआ ये था, दिल्ली मैरिज, दिल्ली जो हाई कोर्ट है वहां पे ये पता चला था अभी कि महिला जो है एक विमेन, उसने अपने दूर के चचेरे भाई से शादी की, दूर के, ठीक है, अपने बिल्कुल डिस्ट, अपने इमीडिएट कजन से शादी नहीं हुई, दूर के चचेरे भाई से शादी की है। तो इस विवाह को नल एंड वॉइड डिक्लेयर किया गया हिंदू मैरिज एक्ट के तहत, क्योंकि ये कैसा विवाह है, सपिंड विवाह है, ठीक है। अपील वगैरह करने के बाद जो है हमारा जो हाई कोर्ट है उन्होंने इस निषेध की संवैधानिक वैधता पर चुनौती को खारिज कर दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर इन्होंने बोला है कि महिला इस तरह के विवाह की अनुमति देने वाले रिवाज के अस्तित्व को साबित करने में विफल रही है और माता-पिता की सहमति से इस अनिवार्यता को प्रतिस्थापित नहीं कर पाई है। तो ये चीज, इसलिए ये टर्म जो है वो सम-, संपिंड विवाह जो है वो न्यूज में आ गया, ठीक है। हिंदू मैरिज एक्ट जो है वो बहुत पुराना एक्ट है, 1955 में आया था और इस 1955 में इस एक्ट को डिक्लेयर किया गया था और ये एक्ट आज भी हमारी सारी मैरिजेस के ऊपर रूल करता है, ठीक है। ये हर एक जगह पे लागू होता है, चाहे वो कोई लिंगायत हो या वैष्णवी फॉलोवर्ट हो, ब्राह्मण हो, आर्य समाज हो, किसी भी, किसी भी जगह पे फॉलो करता हो। और वो साथ ही साथ केवल हिंदू ही नहीं, वो बुद्धिस्ट, जैन और सिख भी हो, क्योंकि मुस्लिम्स और क्रिश्चियंस का अपना डिफरेंट एक्ट है, ठीक है। तो हिंदू के हर सेक्शन में इसको यहाँ पर एक रूल के रूप में फॉलो लेकर के आया गया, इसलिए ये सब में लागू होता है, ठीक है। तो सब समिद्ध विवाह जो होता है या संपिंड विवाह या सपिंड विवाह, इसे कहा जाता है कि भाई दो ऐसे व्यक्तियों के बीच में शादी होना जो कि आपस में किसी ना किसी रिश्तेदारी में जुड़े हुए हैं, ठीक है। तो रिश्तेदारी की जुड़ना है, इसलिए इसको ये न्यूज में टॉपिक आ गया। जैसे कि, अ, अपनी मौसी के बेटे से हो जाना, इस तरह की जो होता है ना, ये आजकल ये, ये बहुत कॉमन होता है, तो वो चीज को कहते हैं संपिंड विवाह, ठीक है भाई। तो ये है, ये ऐसा बोला जाता है इसके अकॉर्डिंग कि भाई मातृ पक्ष की ओर से, आपकी मम्मी की साइड से एक हिंदू व्यक्ति है वो विवाह नहीं कर सकता, आगे आने वाली 3 जनरेशन्स में किसी से भी शादी नहीं कर सकता, और फादर की साइड से जो है वो 5 जनरेशन तक ऐसे किसी से शादी नहीं कर सकता। और अगर ऐसा कभी भी पाया गया है तो हिंदू मैरिज एक्ट के तहत वो विवाह संपन्न नहीं कहलाया जाएगा, उसे शून्य घोषित कर दिया जाएगा। It will be declared null and void, right. तो ये था ये वाला पूरा। और दिल्ली हाई कोर्ट ने भी जो ये पूरी एक निर्णय दिया है, ये उस संपिंड विवाह को समझते हुए ही दिया है, ठीक है। उन्होंने ये बोला कि भाई जो सोसाइटी के नॉर्म्स और कस्टम्स है उसमें लड़ो मत, उसको समझने की कोशिश करो, ठीक है। कि महिला जो है अपने पूर्व पति के विरुद्ध विधि अनुसार उचित मंच के समक्ष कानूनी कार्रवाई भी शुरू कर सकती है। ये भी इसी केस की एक जजमेंट थी। क्लियर हुआ? तो ये वाला पूरा क्लियर हो जाना चाहिए कि ये सपिंड विवाह क्या होता है, और ये न्यूज में अभी था वो तो आपको बता ही दिया है, पर ये आ, होता क्या है ये आपको पता होना चाहिए। ठीक है, तो ये है मतलब कि आप पाँच जनरेशन और तीन जनरेशन तक कोई शादी नहीं कर सकते, उसके बाद कर सकते हैं। ठीक है, अगर मैं बात करूँ मैरिज से जुड़ा हुआ तो बिल्कुल हमारे पास अपने खुद की पसंद के व्यक्ति से शादी करने का अधिकार आर्टिकल 21 में लिखा हुआ है, साफ साफ लिखा है right to marry a person of your choice, article 21। ठीक है, और स्पेशल मैरिज एक्ट 1954 में ये कहता है कि वो अपनी मैरिज को रजिस्टर करवा सकता है अपनी चॉइस के पर्सन से। ठीक है, और इससे जुड़े हुए हमारे पास केसेस भी आए हैं कई बार, Lata Singh versus state of UP case, Shakti Vahini versus state union of India 2018 का केस, तो ये सब भी कई बार केसेस इससे जुड़े हुए रहे हैं। तो अभी ये वाला टॉपिक न्यूज में था। अच्छा, ये केस कौन सा था मैं ये भी बता दूं, Neetu Grover versus union of India 2024। ठीक है, ये उस केस में जुड़ा हुआ था, तो क्वेश्चन इससे भी बनता है, तो याद रखिएगा ये वाला केस मैरिजेस से जुड़ा हुआ केस था। बढ़ते हैं हमारे थर्ड आर्टिकल की तरफ, अबॉर्शन के रूल्स, क्योंकि अभी दिल्ली हाई कोर्ट ने, अगेन दिल्ली हाई कोर्ट न्यूज में है, अगेन दिल्ली हाई कोर्ट ने ये बोला है, उन्होंने एक पहले, मैंने आपको ये बताया भी था पहले भी एक बार कि जो भी अबॉर्शन के राइट्स थे, पहले की वीडियोस में बताया कि अबॉर्शन राइट्स में दिल्ली हाई कोर्ट ने ही अपनी रूलिंग दी थी। अब उन्होंने फिर से रूलिंग को जो है पहली वाली रूलिंग को थोड़ा सा इसने इन्होंने रिवर्स कर दिया। क्या बोला इन्होंने, 26 साल की एक महिला है और वो विडो हो गई है, ठीक है, विधवा हो गई, तो उन्हों उनको ये बोला गया है कि वो उनतीस सप्ताह की 29 वीक्स की जो उनकी प्रेगनेंसी है उसको मतलब समाप्त करने की अनुमति दे दी गई है। एम्स ने उनको, जो ऑल इंडिया मेडिकल इंस्टीट्यूट है, उन्होंने यहाँ पर मेडिकल रिपोर्ट्स यहाँ पे बताई है और इस रिपोर्ट में ये बताया गया जो फीटस है, जो बेबी है, वो यहाँ पर उसमें कोई एबनॉर्मेलिटी नहीं है। ठीक है, कोई सही मतलब ऐसा नहीं कि वो जो माँ है वो यहाँ पर अबॉर्शन करवाना चाहती क्योंकि बच्चे में कोई एबनॉर्मेलिटी है। ठीक है, जो कि अलाउड है इंडिया में, ये चीज अलाउड है, लेकिन ये 29 वीक तक अलाउड नहीं है। तो कब कितने वीक तक अलाउड है, 22 वीक्स तक अलाउड है। ठीक है, तो अब यहाँ पर काफी ज्यादा टाइम हो चुका है, 29 वीक्स हो चुके हैं। तो एम्स की रिपोर्ट में ये पता चला है कि वो जो बेबी है उसमें कोई एबनॉर्मेलिटीज नहीं है, तो टर्मिनेशन अगर आप करना चाहते हो और वुमेन अपनी मर्जी से इस चीज को चाहती है तो उसमें कोई भी गलत नहीं है। ठीक है, वो बिल्कुल नैतिक है, एथिकल है। ठीक है, अगर मतलब अभी भी ये भी बोला है कोर्ट ने कि अगर कभी भी कोई महिला है वो उसका गेस्टेशन पीरियड चल रहा है, 32 वीक्स का हो गया, तो वो एम्स या किसी भी गवर्नमेंट हॉस्पिटल में डिलीवरी के लिए जा सकती है, 32 वीक्स का दिया। ठीक है भाई, तो अभी मैं अगर बात करूं प्रेजेंट के टाइम पीरियड में, तो हमारा एक एक्ट है जो है मेडिकल टर्मिनेशन एक्ट MTP 2021 में इसको चेंज करके लाया गया था, जिसमें ये बताया गया था कि आप अगर अबॉर्शन करवाना चाहते हैं तो वो जो है अबॉर्शन का टाइम लिमिट 24 हफ्ते तक कर दिया गया था। ठीक है, 24 हफ्ते तक उन केसेस में किया गया था जिसमें कोई जो फीमेल है वो रेप सर्वाइवर है या फिर baby is showing some abnormalities, ये उस केस में किया था। But usually it is 22 weeks for for normal cases. ठीक है, तो अभी इस पूरे एक्ट में यहाँ पर पूरा पूरा ही इसमें बताया गया कि भाई अगर कभी भी अबॉर्शन होता है तो वो किस की निगरानी में किया जाएगा, कितने स्टेजेस रहेंगी उसके अंदर, और इसके बाद ऐसे ही अबॉर्शन नहीं हो जाएगा, एक मेडिकल बोर्ड से असेसमेंट होगा, मेडिकल बोर्ड परमिशन देगा फीमेल की हेल्थ को लेकर के, बेबी की हेल्थ को लेकर, then only ये चीज की जाएगी। ठीक है, तो ये हाँ कई अगर ऐसे मान लीजिए कोई ऐसे केसेस आ जाते हैं जहाँ पे जैसे ये वाला केसेस आया, ये वाला एक फीमेल का केस आया, यहाँ पे दिल्ली हाई कोर्ट ने परमिशन दी, तो वो चीजें एक एक्सेप्शन में आती हैं, वो भी पॉसिबल होता है। ठीक है, अगर मैं अभी बात करूँ कि मेडिकल टर्मिनेशन का स्टेटस क्या चल रहा है इंडिया में, तो काफी ज्यादा सही हुआ है पहले के मुकाबले। पहले बहुत ज्यादा मेडिकल टर्मिनेशन हुआ करती थी, अब थोड़ी सी कम हुई है, लेकिन फिर भी हम लोग वर्ल्ड में टॉप टेन में इसके अंदर आते ही आते हैं, राइट। इसमें हम लोग टॉप टेन में अभी भी इंक्लूडेड हैं। ठीक है, sixty percent of the maternal death जो है वो अभी भी इंडिया में देखी जाती है। ठीक है, और इवन इस तरीके की चीजों में हम लोग कोई आ, मतलब होता है ना कि बाद की जो एक केयर होती है, कई बार फीमेल जो है वो बाद की जो केयर होती है ना उसमें भी अटेंड करने नहीं जाती है, जिसकी वजह से उनको बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स की फेस करनी पड़ती है, कॉम्प्लिकेशंस फेस करने पड़ते हैं, एटसेट्रा, राइट। तो इससे जुड़े हुए कुछ केसेस भी रहे, जैसे मैंने आपको बताया कि एक बार ऐसा हुआ था कि 26 वीक की प्रेगनेंसी को हमारे सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर जो है वो डिनाई कर दिया, तो बड़ा प्रॉब्लम हो गई कि भाई विमेन के पास राइट है अपने बेबी को, को रखने का या ना रखने का, या फिर उस अनबॉर्न चाइल्ड के अधिकारों को देखा जाए। मतलब वहाँ पे ये डिबेट हो गई दो टॉपिक्स पर कि विमेन के पास राइट है अपने बेबी को देखने का या नहीं, या फिर वो जो अनबॉर्न चाइल्ड है उसके राइट्स को देखा जाए। ठीक है, पोस्टपार्टम डिप्रेशन के ऊपर बात आ गई थी यहाँ पर कि आ, कितना ज्यादा यहाँ पर आ, एक तरीके से आ, उनके लिए कितना ज्यादा कॉम्प्लेक्स हो जाता है मेंटली, राइट। जैसे एक प्रॉब्लम आया था कि भाई वो थर्ड चाइल्ड था एक एक विमेन का, she was not able to take care of that, तो वो इस तरीके से उसकी विमेन की एक मेंटल हेल्थ की कंडीशन के ऊपर बात आ गई थी। तो ऐसे कई सारे केसेस हैं, खैर ये केसेस हमसे नहीं पूछे जाएँगे, डोंट वरी। बट हाँ, ये आपको एक पता होना चाहिए कि वीक्स का क्या गेस्टेशन पीरियड है, हमारे पास कौन सा राइट है इसके ऊपर, ये ये you should know for examination. Okay, बढ़ते हैं हमारे फोर्थ आर्टिकल पे, जो कि आईआर से जुड़ा हुआ है, Indo French relations, that means India और फ्रांस के बारे में हम लोग पढ़ेंगे यहाँ पर। इंडिया और फ्रांस के रिलेशन हमारे लिए बहुत जरूरी है। अभी रिसेंटली फ्रांस के प्रेसिडेंट जो हैं वो भी भारत आए थे और उन्होंने भी यहाँ आकर विजिट करी थी, और साथ ही साथ अब हम लोग यहाँ पर बहुत सारे मिशंस को भी कैरी आउट कर रहे हैं। दोनों कंट्रीज यहाँ पर साउथ वेस्ट इंडियन ओशन में फ्रांस के ला रीयूनियन एरिया में एक्सरसाइज भी परफॉर्म कर रही हैं, जॉइंट पेट्रोलिंग्स कर रहे हैं, आप रीड कर सकते हो। फ्रांस एक ऐसी कंट्री है जिसके साथ इंडिया ने जॉइंट पेट्रोलिंग शुरू करी है, ठीक है, पहली कंट्री है बेसिकली वेस्टर्न पावर की बात करूँ अगर मैं, यूएसए की बात नहीं, और यूएसए के साथ हम ऑलरेडी कर चुके हैं, मैं वेस्टर्न यूरोप की पूरी बात कर रही हूँ। इंडियन नेवी का P eight one maritime patrol aircraft को ला रियूनियन जो एरिया है इंडियन ओशन में, अच्छा मैं बता दूँ, फ्रांस एक ऐसी कंट्री है जिसके सबसे ज्यादा कॉलोनीज है पूरे वर्ल्ड में। मतलब कि अगर मैं पूछूँ आपसे कि पूरे वर्ल्ड में सबसे ज्यादा टाइम जोन्स किस कंट्री के हैं, तो आपके दिमाग में रशिया आएगा क्योंकि सबसे बड़ी कंट्री है वो। नहीं, पर ऐसा नहीं है, फ्रांस के ज्यादा हैं। क्यों? क्योंकि फ्रांस की कॉलोनीज बहुत ज्यादा है पूरे वर्ल्ड में, ठीक है। उनके Indian Ocean, Pacific Ocean, Atlantic Ocean में बहुत सारी कंट्रीज हैं जो उनके अंडर में है, ठीक है भाई। तो वो चीज है यहाँ पर, क्लियर हुआ। तो फ्रांस के साथ हम लोगों के रिलेशन इस तरीके से बढ़ रहे हैं। डिफेंस एक्सरसाइजेस आपको पता है बढ़ रही हैं, गरुड़ और वरुण, कौन सी एक्सरसाइज हम करते हैं उनके साथ? गरुड़ और वरुण। साथ ही साथ इन्होंने ट्राइलैटरल कोऑपरेशन भी स्टार्ट करने की कोशिश की है, डिफेंस इंडस्ट्रियल कोऑपरेशन स्टार्ट करा है, डिफेंस इंडस्ट्रियल कोऑपरेशन कमिटमेंट करने के लिए, ठीक है। डिफेंस इंडस्ट्रियल कोऑपरेशन में जो भी डिफेंस का एरिया होगा उसके आसपास के एरिया में दोनों कंट्रीज एक दूसरे के साथ डिजाइन, डेवलपमेंट, प्रोडक्शन करेंगी और इंडियन आर्म्ड फोर्सेस की नीड्स को फुलफिल करने की पूरी कोशिश करेंगी। उसी के लिए एम आर ओ इनिशिएटिव है, maintenance repair overhaul, comprehensive helicopter partnership, ठीक है, जो कि एच ए एल मतलब हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड और सैफरन उनका वहाँ का इंजन, उनके साथ मिलकर के स्टार्ट किया गया है। स्कॉर्पियन क्लास की सबमरीन्स बनाई गई हैं, इंडिया में कंस्ट्रक्ट की जाएँगी, तो हमारा इंडिजीनियस चीज भी हो जाएगी भाई, स्वदेशीकरण भी हो जाएगा। तो ये सब चीजें इंडिया और फ्रांस के बीच में अभी हाल फिलहाल में स्टार्ट जो है वो की गई हैं। तो this is very important for us कि इंडिया और फ्रांस के रिलेशन जो है वो कैसे हैं, क्योंकि अभी हाल फिलहाल में जो है ये पूछे जा सकते हैं हमसे एग्जाम में, इनसे सीधा सीधा क्वेश्चन हमारे लिए जरूर जरूर बन सकता है, ठीक है। दोनों कंट्री के बीच में काफी अच्छे रिलेशन आज के टाइम पे बढ़ गए हैं।
ठीक है ना। तो स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप देख लो, या मिलिट्री के रिलेशन में कहूँगी काफी ज्यादा हो गए। अब तो मिलिट्री के काफी ज्यादा बढ़ गए हैं, पहले उतने ज्यादा नहीं थे पर अब तो काफी ज्यादा इंक्रीज हो गए मिलिट्री के रिलेशंस। एफडीआई भी बढ़ गया, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट जिसे हम कहते हैं वो भी बढ़ गया है। और साथ ही साथ अभी आपको पता है कि रिपब्लिक डे के टाइम पे 26 जनवरी को प्रेसिडेंट ऑफ फ्रांस भी इंडिया आए थे। सुना तो होगा इसके बारे में जरूर आपने, है ना। ये भी चल रहा है। और साथ ही साथ हम लोग India Middle East Europe corridor जो बना रहे हैं उसमें उन्होंने बातचीत करी आपस में कि हम ऐसा करना चाहते हैं। और डिफेंस इंडस्ट्रियल कॉरिडोर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सिविलियन के हेलीकॉप्टर्स भी बनाने की टाटा ग्रुप और एयरबस मिलके बना रहे हैं C two ninety five transport aircraft Gujarat के अंदर। ठीक है। Shakti jet engine deal start की जा रही है, स्पेस का कोऑपरेशन स्टार्ट हो रहा है। ठीक है, इसरो के बीच में और फ्रांस की जो एरियानी स्पेस फ्रांस है उसके बीच में, तो ये सब डिफेंस कोऑपरेशन यहाँ पे बढ़ते जा रहे हैं। और मैंने आपको एक्सरसाइजेस तो बता दी है, वरुणा नेवी की एक्सरसाइज है, गरुड़ एयरफोर्स एक्सरसाइज है और शक्ति आर्मी एक्सरसाइज है। ठीक है ना, तो ये भी आपको पता होनी चाहिए चीजें। तो ये मेन मेन इंपॉर्टेंट चीज है। और दोनों ही कंट्री आईएसए का भी पार्ट है, इंटरनेशनल सोलर अलायंस। आपको पता है इंटरनेशनल सोलर अलायंस भारत ने स्टार्ट किया था, तो उसके पार्टिसिपेंट में फ्रांस भी है। क्लियर हुआ? तो ये फैक्ट थे। स्पेस कोऑपरेशन भी मैंने आपको बता देती हूँ यहाँ पर, ये आपको मैं वैसे तो मैंने बता दिया बट फिर भी मैं आपको यहाँ पे बता दूं, दोनों कंट्री स्पेस डायलॉग्स में यहाँ पर इसरो का न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड और एरियानी स्पेस फ्रांस का, इन लोगों ने मिलकर के सैटेलाइट लॉन्च पे भी पार्टनरशिप किया। वो बात अलग है अभी होगी, ये हुई नहीं है बट इन्होंने स्टार्ट कर दिया वो चीज। इसी के तहत इन्होंने सैटेलाइट्स और पेलोड्स को बनाना, डेवलप करना, मैन्युफैक्चर करना, उसके लिए भी अपनी तैयारियां स्टार्ट कर दी है। न्यू लॉन्च व्हीकल जो है वो स्टार्ट कर दिया है, अपॉर्चुनिटीज यहाँ पे और बढ़ाएंगे। ठीक है, ट्रेड इन्वेस्टमेंट को बढ़ाए, बढ़ाने की कोशिश है, डिफेंस को और ज्यादा, है ना, अभी जो चल रहा है उसमें और भी ज्यादा बढ़ के आएंगे। सेकंड डिफेंस पार्टनर तो बन गया है, आगे भी होगा, अभी तो रशिया है ना टॉप पे। सिविल न्यूक्लियर कोऑपरेशन मैंने बताया था, सिविल न्यूक्लियर डील साइन करना, सिविल हेलीकॉप्टर्स के लिए साइन करना इंटरनेशनल फोरम पे। हमेशा ही यूएनएससी में फ्रांस जो है वो इंडिया के परमानेंट मेंबरशिप के लिए सपोर्ट करता है। फ्रांस इंडिया की परमानेंट मेंबरशिप के लिए हमेशा हामी भरता है, क्योंकि फ्रांस खुद एक परमानेंट मेंबर है, वीटो पावर है ना उनके पास। पांच कंट्रीज हैं जिसमें फ्रांस भी आता है। ठीक है, वैसे बात अलग है कि इंडिया को एक बार ऑफर की गई थी पर वही ऑफर डिनाई हो गया था और चाइना को शिफ्ट कर दिया गया था। ठीक है भाई, तो ये था आपका इंडिया और फ्रांस के बारे में, क्योंकि अभी न्यूज में चल रहा है। तो आईआर जब भी आप पढ़ेंगे इस टॉपिक को आपको जरूर जरूर रीड करके जाना है। वही मैं बात करूं अब हमारे लास्ट आर्टिकल की, वो है मॉस्किटो फिश। बहुत से लोगों को, 40 मिलियन लोगों को इससे समस्याएं हुई हैं मॉस्किटो बॉर्न डिजीजेस की वजह से। ठीक है, मॉस्किटो बॉर्न डिजीजेस जो है एक तरीके से मॉस्किटो फिश की दो कैटेगरीज आती हैं, दो स्पीशीज आती हैं, क्या नाम है उनके, यहाँ देखो, गैम्बूजिया और गैम्बूजिया होलब्रूकी। ठीक है, मॉस्किटो के लावा पे ये फीड करती हैं। ठीक है, सो ये जो है ना, मतलब मॉस्किटो फिश की वजह से हमारे एनवायरनमेंट में बहुत प्रॉब्लम्स आनी शुरू हो गई हैं, ये आप रीड कर सकते हो। ठीक है, मैं सिर्फ स्क्रॉल नहीं कर रही हूँ, मैं आपको रीड भी कर करके पूरा समझा रही हूँ, जो जो लिखा है ना वो मैं आपको पूरा एक्सप्लेन भी कर रही हूँ विद एक्स्ट्रा फैक्ट्स, क्योंकि एक्स्ट्रा फैक्ट्स जब तक नहीं पढ़ोगे तो क्या ही फायदा, रीड किया हुआ थोड़ी ना आपको समझना है सिर्फ, आपको तो एक्स्ट्रा फैक्ट्स भी पता होने चाहिए। तो मॉस्किटो फिश जो है वो यही एक, अभी काफी ज्यादा उनकी वजह से दिक्कतें आ रही हैं, इसलिए ये न्यूज में चल रहा है, है ना। इस पे साइंस एंड टेक्नोलॉजी का टॉपिक है, इस पे क्वेश्चन भी बन सकता है। अभी हुआ ये है कि भाई वाटर में देखा गया, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, पंजाब में काफी ज्यादा देखा गई ये चीजें, इसलिए इसके ऊपर बात हो रही है यहाँ पर। ठीक है, ये क्या है, मॉस्किटो लार्वा पे बैठ बैठती हैं, ठीक है, और ये मॉस्किटो लार्वा को कंज्यूम करती हैं, मतलब मॉस्किटो को खाती है, फिश है बाकी ढाई सौ लार्वा ये खा सकती है, जिसकी वजह से ये मॉस्किटो पॉपुलेशन को तो कम कर देती है। ठीक है, मॉस्किटो पॉपुलेशन को तो ये काफी ज्यादा कम कर देती है। ठीक है, इनमें से दो ही ऐसी स्पीशीज हैं जो कि मॉस्किटो लार्वा पर बैठ के उसको हमारे एनवायरनमेंट को सही करती है। ठीक है, गैम्बूजिया एफिम्स और गैम्बूजिया होलबुर्की। ठीक है, तो कईयों का तो अच्छा इम्पैक्ट पड़ता है और कईयों का इकोलॉजिकल पे अच्छा इम्पैक्ट नहीं पड़ता है। ठीक है, शिकार करना, देसी मछलियों को खाना, इन सब पे यहाँ पर ये देखा गया है इनके ऊपर। ऑस्ट्रेलिया में भी देखा गया था कि मॉस्किटो फिश की वजह से रेड फिनेड ब्लू आई नामक एक अ, स्थानिक मछली की प्रजाति थी, वो खत्म ही हो गई इनकी वजह से। तो इनको कंट्रोल करने की जरूरत है, अगर इस तरीके से ये कंज्यूम करती गई, खाती गई, तो उनकी एपेटाइट बहुत ज्यादा होती है। इंडिया में इसको लेकर के आए थे ताकि मॉस्किटो के जो हो रहे हैं ना प्रॉब्लम, उसको खत्म किया जाए। ब्रिटिश गवर्नमेंट लेके आई थी 1928 में इस चीज को। तो एक तरीके से ठीक भी था ये चीज कि ये हमें मॉस्किटो से प्रिवेंट कर रही है, लेकिन ये तो स्पीशीज खत्म कर देती है, इतना ज्यादा यहाँ पे इनका मॉस्किटो लार्वा होती है, बल्कि फिश को भी खा जाती है। तो इसको कंट्रोल करने के लिए सरकार ने यहाँ पर national centre for vector borne disease control के ऊपर बात करी है, लोकल सॉल्यूशन से इसको इसको ठीक करने की कोशिश करी है, काफी सारे लोगों से, इकोलॉज एक्सपर्ट से बात करके इसको भी करेक्ट करने की जरूरत की है। तो हमारी जो यूनिक स्पीशीज होती है ना, ये उनको खा जाती है। ठीक है, तो इस तरीके से ये एक चीज है, ये ये एक प्रॉब्लम यहाँ पे रहेगा। ठीक है भाई, समझ गए ना बात को। तो ये एक प्रॉब्लम आ गई है जो कि सही भी है और गलत भी है, दोनों तरीके की चीजें हैं। तो इसको वही है कि इस पहले उसको रिवैल्यूएट करो और लोकल सॉल्यूशंस को देखो कि भाई इस पे हम क्या कर सकते हैं लोकली। सारे एक्सपर्ट्स लोग मिल करके इस पे बात करें, हर टाइप के एक्सपर्ट, फिशेस के ऊपर, बर्ड्स के ऊपर, डिजीजेस के ऊपर मिल करके बात करेंगे, देन इस पे कोई सोल्यूशन निकल पाएगा। और जो भी सोल्यूशन निकलता है उसको एनफोर्स भी यहाँ पे किया जाना चाहिए और नए नए मेथड्स को एक्सप्लोर करने की जरूरत है। तो ये था हमारा इंपॉर्टेंट आर्टिकल जो आपको पता होना चाहिए। ठीक है, क्लियर हुआ भाई। अभी हाल फिलहाल में एक और डिस्कवरी हुई है, ये भी आप क्वेश्चन पढ़ सकते हो, coral reef fossil Budzar region Ladakh में। ठीक है, कोरल रीफ यहाँ पे देखने को मिला है।
वैसे तो आपने पढ़ा होगा कोरल रीफ आपको सबसे ज्यादा कहाँ देखने को मिलते हैं, अंडमान, लक्षद्वीप, पानी के रीजन में आपको देखने को मिलते हैं। अब यहाँ पर फॉसिल मिले हैं, ठीक है, कोरल रीफ के फॉसिल, ठीक है, मतलब कि इससे ये पता चलता है कि कोरल रीफ जो है कभी एक समय पर जो है ये हाई ऑल्टीट्यूड हुआ करता था और वो एक ओशन हुआ करता था पहले के समय में, तभी तो उसमें कोरल रीफ के फॉसिल्स मिले हैं। फॉसिल हैं, कोरल रीफ नहीं है, फॉसिल्स हैं, समझ रहे हो? मतलब कि पहले कभी ऐसा हुआ करता कि कोरल रीफ तो मिलती ही पानी के अंदर है, अठारह हजार फीट अबव मिले हैं ये, ठीक है। तो कभी एक टाइम पे ऐसा हुआ करता था, ये एक नई डिस्कवरी इससे पता चली है, क्योंकि कोरल रीफ जो हमारी है ये पानी में ही मिलती है। तो ऐसा बोला गया कि हिमालयाज इमर्ज हुए होंगे, ठीक है, उसमें इकोसिस्टम्स हैं बहुत सारे, क्योंकि आपको पता है कोरल रीफ्स में C A C O three calcium carbonate की अमाउंट सबसे ज्यादा होता है, ठीक है, तो वो हमें देखने को मिला है। मतलब आज के टाइम का जैसे लक्षद्वीप आइलैंड है वो भी पूरा कोरल रीफ से बना हुआ है, अंडमान में भी बहुत सारी आपको मिलेंगी। ग्रेट बैरियर कोरल रीफ आपको पता है ऑस्ट्रेलिया में आपको देखने को मिलती है। तो इस तरीके से कोरल रीफ्स अगर मिल रही हैं तो उसी के ऊपर ये पूरा टॉपिक है। क्लियर हुआ भाई यहाँ तक? वही हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है भाई, नाइमन पिक डिजीज, ये मैंने आपको वैसे तो कंप्लीट करा दिया है, लेकिन मैं आपको फिर से बता देती हूँ। नाइमन पिक डिजीज एक टाइप का रेयर डिजीज में भी काउंट किया जाता है और इसकी वजह से काफी ज्यादा देखने को मिली है डेथ, ठीक है। ये एक तरीके से मेटाबॉलिक डिसऑर्डर होता है, ठीक है, आपका पेट की एक समस्या होती है जिसकी वजह से हमारा brain, liver, lungs, bone marrow, उसमें एक अजीब सा लिपिड अपने आप जमा होना शुरू हो जाता है, लिपिड का निर्माण होना शुरू हो जाता है, ठीक है। ये एक तरीके की रेयर डिजीज में काउंट किया जाता है, राइट एवरीवन। तो नाइमन पिक डिजीज एक इनहेरिटेड होती है, मेटाबॉलिक डिसऑर्डर है जो कि हमारे brain, liver, lungs, bone marrow में लिपिड की फॉर्म में डेवलप होने लग जाता है। नाइमन पिक डिजीज को जो है रेयर डिजीजेस में काउंट किया जाए ताकि जितने भी ऐसे पेशेंट्स हैं उनको यहाँ पर सपोर्ट किया जा सके, ठीक है, और इस चीज को रिप्लेसमेंट थेरेपी के थ्रू ठीक किया जा सके। तो आज का हमारा क्वेश्चन है यहाँ पे लास्ट कोरल रीफ्स के ऊपर ही, क्योंकि कोरल रीफ्स जो हैं, ठीक है, यूजुअली ये फाउंड होती हैं हमारे ओशनिक रीजन में। जितना भी ओशन रीजन है, इंडियन ओशन है, बे ऑफ बंगाल है, अंडमान निकोबार था, लक्षद्वीप था, वहाँ पे देखने को मिली। लेकिन अभी रिसेंटली जो लद्दाख में डिस्कवरी हुई है, लद्दाख के बुडसे रीजन में, दैट मीन्स लद्दाख भी कभी, जो डिस्कवरी से पता चला है कि लद्दाख भी कभी once a time it was a vast ocean, now it is a like a cold desert, now it is a cold desert at the very high altitude. But At one, like once upon a time it was a vast ocean. तो अभी जो डिस्कवरी हुई है 18,000 फीट के ऊपर, तो इसका क्या रेलिवेंस है, एंड साथ ही साथ कोरल रीफ्स हमारे लिए कितना इंपॉर्टेंट है। कोरल रीफ्स जो है, जवाल भत्ता कहते हैं इसको हिंदी में, प्रवाल भित्ता, सॉरी जवाल नहीं प्रवाल, प्रवाल भित्त जो है हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट है, इसकी डिस्कवरी क्या इंपॉर्टेंट रही है, तो इसी के हिसाब से आपको एक पूरा आंसर लिखना है। राइट एवरीवन, मिलते हैं आप सभी लोगों से नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया, जय हिंद।